Vidyut Jammwal crack movie में सचमुच में एक छपरी का रोल प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं? भैया जी कमांडो से सीधा छपरी, वर्सेटिलिटी है या फिर डिमोशन, वो तो मैं अभी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो मुंबई शहर के स्ट्रीट कल्चर से हेविली इंस्पायर्ड, जिसे कई लोग अपनी भाषा में छपरी भी बोल देते हैं, उसी कल्चर के अंदर विद्युत जामवाल और उसके बड़े भाई की परवरिश होती है एक उभरते स्पोर्ट्समैन की तरह। दोनों भाइयों की बचपन से एक बहुत बड़ी मुराद है कि भैया वो ओलंपिक्स में नहीं, एक ऐसे खेल में जाए जहां पे पूरी दुनिया के सबसे सटके हुए स्पोर्ट्स पर्सन, स्टंट्समैन और एथलीट्स जाते हैं, वहां पे वे लोग भी जाएं। उस खेल को बोलते हैं मैदान। अब दोनों भाइयों में से बड़े भाई को जाने का मौका मिल जाता है, बट उसके बाद में वो बड़ा भाई हाल फिलहाल कहां पे किसी को कोई आइडिया नहीं है, लेकिन कुछ टाइम बाद विद्युत जामवाल को भी मौका मिल जाता है जाने का। बट वहां जाने के बाद उसको अपने भाई से मिलने का मौका मिलता है या नहीं, या फिर उसे खुद अपने भाई से ही कम्पीट करना पड़ेगा, या फिर इस पूरे गेम के सबसे बड़े चैंपियन अर्जुन रामपाल से उसे फाइट मारनी पड़ेगी। कहानी सुनने में बहुत नई नई नहीं है, लेकिन यकीन मानो कहानी उतनी भी प्रेडिक्टेबल बिल्कुल नहीं है जितनी आप सोच रहे हैं। कहानी बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना होते हुए भी इसके अंदर काफी सारे ट्विस्ट्स, अनप्रेडिक्टेबिलिटी के काफी सारे फैक्टर्स और बहुत सारे एंटरटेनिंग सीन्स इन्वॉल्व हैं। तो कुल मिला के विद्युत जामवाल का तगड़ा एक्शन, स्पोर्ट्स वाली स्पिरिट, सेलिब्रेशन, थोड़ा सा नोरा का ग्लैमर और इमोशंस पर कम और एक्शन पर ज्यादा फोकस्ड रहने वाली ये पूरी कहानी रहने वाली है। ज्यादातर मूवीज की तरह इस मूवीज में भी काफी कमियां हैं, बट हम थोड़ा डिप्लोमेटिक होंगे, मतलब हम पहले तारीफ करेंगे फिर हम गलतियां दिखाएंगे। तारीफ नंबर एक, भाई साहब विद्युत जामवाल का एक्शन और उसकी बॉडी को देख के भैया नो डाउट मेरे दिमाग ये कहता है कि भैया फिलहाल के टाइम पे bollywood के अंदर इससे बड़ा एक्शन हीरो कोई नहीं है। तारीफ नंबर टू, अर्जुन रामपाल को एज ए विलन, भैया बंदा विद्युत जामवाल की स्क्रीन प्रेजेंस को टक्कर देता है एक्शंस के मामले में भी। ऊपर से नोरा फतेही को एज एन इन्फ्लुएंसर कास्ट करना और एमी जैक्सन ऐसी फॉरेनर पुलिस बनी है जो कि भैया टूटी फूटी hindi बोल लेती है। कास्टिंग इंप्रेसिव है भाई साहब, लग रहा है कि जिस बंदे ने जो कैरेक्टर प्ले किया है उसी को दिमाग में रख के स्क्रिप्ट लिखी गई है। तारीफ नंबर तीन, मूवी के सारे के सारे सीन इंटरेस्टिंग है, एक भी बोरिंग सीन है ही नहीं। तारीफ नंबर चार की भैया मूवी के कई सारे सीन्स को देख के ना एक बार को दिमाग कंपैरिजन करना शुरू कर देता है कि यार ये हॉलीवुड से थोड़ा कॉपी कॉपी सा नहीं लगता, बट उसी कंपैरिजन में हमेशा हमारी मूवी पीछे नहीं रहती है। मतलब आप कहते हो नहीं यार मेहनत तो की है, उस लेवल का फील भी दे रही है, जो कि अच्छी बात है। मूवी का बैकग्राउंड म्यूजिक मेरे को बहुत पसंद आया। एक जगह पे तो जैसे कि भपंग किसी बीट या डमरू किसी बीट को मिला के कुछ बनाया था, मतलब टू गुड। अब बकरे की अम्मा कब तक खैर बनाएगी, तारीफ तो सुन ली, अब गलती की बारी आएगी। गलती नंबर एक, विद्युत जामवाल की एक्टिंग। विद्युत जामवाल की एक्टिंग के कई सारे सीन से वो हल्के लगते हैं, मतलब कि ज्यादातर सीन्स जिनमें इमोशंस दिखाने थे, रोना था, वो सीन तो अच्छे नहीं हुए। मूवी के कई सारे सीन्स के अंदर वीएफएक्स है और वो वीएफएक्स काफी वीक है। एक तो सबसे घटिया वीएफएक्स जो मुझे लगा वो था कि जब एक साथ पांच छह बम ब्लास्ट होते हैं वो दिखते हैं यार ये वीएफएक्स की मतलब ग्रीन स्क्रीन सी पीएनजी सी कुछ है, तो वो मेरे को बड़ा बेकार लगा। इसके अलावा भी कुछ सीन्स हैं जो कि एक्शंस के बीच में यूज हुए हैं, जिनमें वीएफएक्स है, ग्रीन स्क्रीन है, वो पता चल रहा है, बट बट भाई ऐसा बिल्कुल नहीं कि उसकी वजह से अपना एक्शन सीन पूरा बिगड़ गया, ना जी ना, एक्शन सीन बढ़िया है तो बढ़िया है। गलती नंबर तीन की इस मूवी का क्लाइमैक्स इस मूवी के मिड से हल्का है। मतलब ये मान लो कि यदि मिड बीस है ना तो क्लाइमैक्स उन्नीस रह गया, होना उल्टा चाहिए था कि मिड है वो उन्नीस चल जाता, क्लाइमैक्स है वो बीस होना चाहिए था ताकि हमें उसे हाइप मिले। तो थोड़ा सा क्लाइमैक्स हल्का रह गया, बट ऐसा नहीं कि बिल्कुल बेकार था। तो मेरा final statement for new release movie of Vidyut Jammwal named Crakk वो ये है कि विद्युत जामवाल की ये मूवी इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की action movies का स्टैंडर्ड और भी हाई कर देती है। ऊपर से पूरी की पूरी मूवी एंटरटेनिंग है, बस कुछ एक आध गलतियां छोड़ दी जाए तो। यदि action movies पसंद है तो ही पसंद आएगा, यदि action movies पसंद नहीं है तो भैया सॉरी, आपको ना ड्रामा मिलने वाला है अच्छा, ना इमोशन मिलने वाला है। तो एक्शन पसंद है तो ही देख सकते हो। बट मैं अपनी तरफ से पर्सनली रिकमेंड करता हूं इस मूवी को, क्योंकि मुझे इस मूवी में उम्मीद से बढ़ के काम मिला है। यदि मैं अपने एक्सपीरियंस को रेटिंग्स में बयां करना चाहूं तो मैं रेटिंग्स दूंगा 4.1 आउट ऑफ 5। बातचीत में मजा आए तो वीडियो को लाइक कर दो, NK TIPPANI पर टिप्पणी करके अपनी टिप्पणी बता सकते हो। और ऐसी ही फिल्मों से जुड़ी बातचीत के लिए, ट्रेलर्स पे जो भी बात हम करते हैं उसको देखने के लिए आगे के लिए सब्सक्राइब कर दो। कहने की तो बात ही नहीं है।